Hello everyone, myself Hemant Tumra स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल magnet brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। हाँ, केजी से लेकर क्लास 12 का बहुत शानदार कंटेंट आपको दिया जाता है। ऐसा भी नहीं सर कि एक दो दिन पढ़ाने के बाद गोटी वोटी नहीं सर, पूरा जब तक एग्जाम नहीं तब तक मेरा आपसे वादा था और है और रहेगा। और सर मजा आया होगा कल के लेक्चर में। हाँ सर मजा तो आया है, मैंने कमेंट पढ़े थे। हाँ सर अल्कोहल, भैया ज्यादा खुश मत हो, बढ़िया चैप्टर है, स्कोरिंग चैप्टर है, मजे से पढ़ेंगे। कल मैंने आपको बताया था भैया इसका इंट्रोडक्शन क्या है, अल्कोहल कैसा है, अल्कोहल कहां मिलता है, कैसे क्या सब कुछ। आज उसको बनाने की प्रक्रिया, preparation of alcohol, कि अल्कोहल को बनाते कैसे हैं। सर काफी प्रोसेस हैं, 7-8 प्रोसेस हैं, तो देखते हैं। आज अपन ने चालू किया है, कोशिश करेंगे एक ही पार्ट में हो जाए, नहीं तो फिर पार्ट 2 में भी ले जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन मजा आने वाला है। तो एक बार जरा प्रेजेंट लगा दो और बोलो सर चालू करने वाले हैं किसको, अल्कोहल को। आज देखेंगे अल्कोहल को कैसे कैसे बनाते हैं, क्योंकि सर अल्कोहल को बनाना देखना बहुत जरूरी है। अगर आप अल्कोहल को बनाना नहीं देख पाओगे तो फिर प्रॉब्लम में फंस जाएंगे अपन, क्योंकि जब तक अपन को उसकी प्रोसेस नहीं पता होगी, प्रिपरेशन नहीं पता होगी, उसकी कमर्शियल प्रोसेस नहीं पता होगी, अपन आगे काम नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ऐसे ही मुस्कुराते हुए अल्कोहल की आज प्रिपरेशन पे चालू करते हैं। शानदार क्लास देखेंगे। एक बार लिख दीजिए सर क्लियर है, चमका, कोई दिक्कत तो नहीं। तो एक बार चमके से शुरुआत करते हैं और preparation of alcohol पे बात करते हैं। सबसे पहली प्रोसेस कह रहा भैया डबल बॉन्ड से बनाओ, मतलब फ्रॉम अल्कीन से बनाओ। मैंने कहा ठीक है बना देंगे, अल्कीन बोले तो डबल बॉन्ड, और उसमें भी सब हेडिंग ये है कि by acid catalysed hydration of alkene. बात समझना, हाइड्रेशन ऑफ अल्कीन का मतलब अल्कीन में पानी मिला दो, अल्कीन में पानी मिला दो, है ना, पानी में डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें एसिड कैटलाइज्ड होना चाहिए, मतलब in the presence of acid के प्रेजेंस में करवाएंगे, जो कि एज अ कैटलिस्ट काम करेगा। किसके प्रेजेंस में काम करेगा? कैटलिस्ट के प्रेजेंस में। टेंशन नहीं लेना, मैं हूं। और कौन सा एसिड ले रहे हैं? H2SO4। तो आ जाइए, मैंने क्या बोला सर, आपको ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा मैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए, दिख रहा है, आप देखो प्यार से देखना, इसकी रिएक्शन H और OH के साथ, वाटर यही होता है। किसके प्रेजेंस में बेटा? एसिड के प्रेजेंस में। इसका तो मैं मैकेनिज्म भी बताऊंगा आपको लास्ट में, क्योंकि मैकेनिज्म आने के चांसेस होते हैं। आप ध्यान से सोचिए, ध्यान से समझिएगा सर। दो तरीके हैं इसके, या तो अपन ये बॉन्ड को बोले कि चल बेटा ये कार्बन तू ले ले, फिर बात आएगी सर यही क्यों ले रहा है, ये क्यों नहीं ले रहा है, क्योंकि अगर ये ले लेगा तो ये हो जाएगा नेगेटिवली चार्ज और ये हो जाएगा भैया पॉजिटिवली चार्ज, कोई दिक्कत, और एक बॉन्ड हट जाएगा, हो जाएगा। और अब ये जो पॉजिटिव चार्ज आया इस कार्बन पे, इस कार्बन से कितने कार्बन जुड़े हैं? दो, मतलब ये कहलाएगा सेकेंडरी कार्बोकैटायन।
क्या कहलाएगा? Secondary carbocation. हाँ sir, very good very good, ये तो सही है। लेकिन अगर माइनस ये ले लेता तो इसके ऊपर प्लस आ जाता, अगर इसके ऊपर प्लस आ जाता तो ये एक ही कार्बन से जुड़ा है तो ये क्या कहलाता है? Primary carbocation. और मैंने आपको पढ़ाया है सर कौन सा कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होता है। सर हेलो अल्केन में तूफान मचा दिया अपन ने, जल्दी बताओ प्राइमरी के सेकेंडरी? तो आंसर है sir secondary carbocation is more stable, that's why ये बॉन्ड इधर जाएगा और इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा? पॉजिटिव। ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक बार जरा लिख देना कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या है। हेलो अल्केन में बनाया है भाई, दिल बना के लिखेंगे क्या ऑर्डर है कार्बोकैटायन का स्टेबिलिटी ऑर्डर, जल्दी जल्दी। अब देखो, अब देखो एकदम बढ़िया तरीके से। H अपन जानते हैं हमेशा जब भी रहेगा तो ये बॉन्ड को ये खींचेगा और ये हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा प्लस, कोई दिक्कत? अब प्लस वाला कहां जाएगा आप सब जानते हो सर, सर सब जानते हो, ये देखो प्लस माइनस के पास और माइनस प्लस के पास। चलो अब देखो CH3 बहुत शानदार, CH पे नीचे OH और ये CH2 था तो ये हो गया CH3। क्या बन गया? Propane 2 all. क्या बन गया sir? Propane 2 ol. Tough था क्या? टफ था क्या? Propane 2 all. देख लीजिए एक बार, देख लीजिए। ये एक तरीका, एक तरीका और बताऊंगा अभी। ये है प्रोपेन 2 ऑल, कितनी शानदार रिएक्शन थी। और जो गैस के ऊपर H+ लिखा है ना उससे डरिएगा मत, वो एज अ कैटलिस्ट का काम करा है, एज अ कैटलिस्ट। जब मैं इसका मैकेनिज्म बताऊंगा ना तब अपन इसका काम देखेंगे। ये एज अ कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, एज अ कैटलिस्ट के प्रेजेंस में। जल्दी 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 हो जाए तो बताइएगा, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। कोई दिक्कत हो तो बोलिए मेरे को। क्लियर है पक्का? आप समझिए, इसका एक और तरीका था, देखिए ये ठीक है। अब ठीक है, आप समझो सर, इनका एक काम करो, एक बॉन्ड तोड़ दो, ये वाला। अगर एक बॉन्ड तोड़ दिया तो सर एक वैलेंसी इसकी फ्री और एक वैलेंसी इसकी फ्री। कॉमन सेंस है, डबल बॉन्ड था, एक बॉन्ड तोड़ दिया तो एक इसका फ्री एक इसका फ्री। अब लगेगा सर मार्कोनिकॉफ रूल, अब लगेगा मार्कोनिकॉफ, ये तो माइनस ये प्लस। मार्कोनिकॉफ क्या कहता है? अरे सर आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा है, पुअर को पुअर बनाओ, रिच को रिच बनाओ, यह है मार्कोनिकॉफ रूल, यह है मार्कोनिकॉफ रूल। अब समझो सर दोनों में से अमीर कौन है? सर जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन, ये मतलब ये रिच है, तो रिच को क्या बनाना है? रिच, तो इसके पास हाइड्रोजन आएगा। और ये क्या है बेचारा? पुअर सर, तो पुअर के पास नेगेटिव पार्ट आएगा। ये देखो, ये मैंने आपको भैया बहुत ज्यादा पढ़ा है किसमें, हेलो अल्केन में। और जब ऐसा होगा तो देखिए इसके पास H जाएगा तो ये CH3 देखो, और बीच वाले के पास OH जाएगा, देखो बन गया प्रोपेन 2 ऑल। तो ये मैंने मार्कोनिकॉफ रूल से ही बता दिया, प्रोपेन 2 ऑल, ये मैंने मार्कोनिकॉफ रूल से भी आपको बता दिया। कौन सा रूल फॉलो कर दिया अपन ने इसमें, देखो लिखा हुआ है मार्कोनिकॉफ रूल, इसको भी अपन ने फॉलो कर दिया, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं हुई है। एक बार देख लीजिए जल्दी, तो बिल्कुल इजी था, कोई दिक्कत नहीं है। अल्कीन से अल्कोहल तैयार कर दिया है पानी डाल के, मैं तो पानी पानी हो गई। चलो भैया जल्दी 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 फिर आगे बढ़ेंगे <clears throat> जल्दी। सर यहां लिख लीजिएगा H plus के प्रेजेंस में, एसिड के प्रेजेंस में थोड़ा सा हीट। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार। जल्दी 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 जल्दी। आपको पता है टाइम देके क्यों करवा रहा हूं कि आप इसको आप मेरे साथ लिख सको। देखिए ना, alkene reacts with water in the presence of cold concentrated H2SO4 to give alcohol, followed Markovnikov addition, followed Markovnikov addition. ठीक है, सिर्फ एडिशन हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। चलो भैया अब देखेंगे अगला वाला, क्लियर है पक्का? चलो। ओ my God sir ये क्या क्या आ गया, मैंने कहा ये तो मेरे को भी डर सा लग रहा है। सर हाइड्रोबोरेशन, सर बोर्ड्स में पूछ लेता है, पूछ लेता है हाइड्रोबोरेशन। इसको इनडायरेक्टली ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कीन भी कहेंगे, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कीन भी कहेंगे। मैं करवाएगा ना, मैं करवाएगा इसको, फिर अपन देखेंगे। अच्छा डाइबोरेन मतलब B2S6, diborane मतलब B2S6। देखिए चलो कोई दिक्कत नहीं है। क्या करना है, प्रोपीन, प्रोपीन के साथ करना है ना, प्रोपीन के साथ। अब बात को समझना सर, कहानी थोड़ी सीधी नहीं है। उसने डाइबोरेन बोला ना, डाइबोरेन का मतलब होता है B2S6, और पता है ये बनता कैसे है, बोरेन, बोरेन बोले तो BH3, दो बोरेन मिलके बनाता है बेटा डाइबोरेन, दो बोरेन मिलके क्या बनाता है, डाइबोरेन। हमने कहा ठीक है, तो हम यहां पर यूज करेंगे क्या सर, बोरेन। और मैं आपको एक कहानी बताऊं सर, यहां पर कहानी में एक प्रोपाइल नहीं है, एक प्रोपाइल ये वाला नहीं है अपने पास प्रोपीन, अपने पास यहां पर तीन प्रोपीन है। कितने हैं, तीन, एक एक करके लाऊंगा मैं, तीन प्रोपीन रहेंगे पूरे। अब समझो सर, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं हाँ सर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं जानता हूं कि भैया ये बॉन्ड को अपनी तरफ खींच लेगा तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर पॉजिटिव। हाँ सर ये तो हमें पता है। और यहां पर अब जो रूल लगेगा बेटा इस पूरी रिएक्शन में बोरेन की मैं एंटी मार्कोनिकॉफ, कौन सा सर? एंटी मार्कोनिकॉफ। क्या कहता है? जल्दी लिखेंगे, जल्दी लिखेंगे, सबको पढ़ाया है बार बार चिल्ला के, सर पुअर को रिच बना दो और रिच को पुअर बना दो। तो मैंने कहा ठीक है भाई, कौन है इसमें से रिच? ये रहा रिच। तो रिच को क्या बनाने का? पुअर बनाने का, पुअर बनाने का। तो चलो भाई और चलो भाई, दिख रहा है? दिखा क्या नहीं दिखा? बनाओ जल्दी। CH3 CH2 CH2 BH2, ये देखो ये। और इसको पता है क्या कहते हैं? इसका नाम होता है प्रोपाइल बोरेन, प्रोपाइल बोरेन। ये क्या होता है? Propyl borane. कोई दिक्कत की यहां तक बात नहीं होती। बात समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर जी समझ गए, कोई प्रॉब्लम की बात यहां तक नहीं है। अब यहां पर थोड़ा इसको छोटा कर दें, फिर आगे बढ़ते हैं। ये वाला इसके पास और ये वाला इसके पास, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। ये एक रिएक्शन हो गई बेटा, ध्यान से सुनते चलना, काम की रिएक्शन है ये काम की है। और इसको अपन ऐसा नहीं लिखेंगे बार बार, अपन तो एक ही बार में लिख देंगे, लेकिन मैं आपको पूरा करके दिखा रहा हूं कि आपको दिक्कत ना आए। अब आएगा दूसरा मॉलिक्यूल, पहले उसको लाओ, CH3 CH2 CH2 BH2 को मैं ऐसा लिख लूं, यहां BH2 था, मैं इसको ऐसा लिख लूं क्योंकि फिर वही लफड़ा होने वाला है। ये इससे खींच के माइनस बनाएगा और ये वाला फिर से क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। ठीक है, हमने कहा अच्छी बात है। अब लेके आओ फिर से भैया, फिर से क्या है ये CH3 CH double bond CH2, दो मॉलिक्यूल है। मैंने अभी आपको बोला कितने मॉलिक्यूल है भैया? दो मॉलिक्यूल है, दो मॉलिक्यूल बाकी है, मतलब एक हो गया, अब दो बाकी है, तो ये एक को ले आया हूं मैं, अभी और भी लाऊंगा। अब देखो क्या होने वाला है सर, समझना बात को। ये जो H वाला पार्ट है भैया वो कहां जाएगा? जहां पर आपके पास पुअर है, पुअर को रिच बनाना है, तो ये यहां जाएगा। और ये वाला पूरा पार्ट ये दिख रहा है, ये पीछे वाला, ये पीछे वाला, ये पूरा पार्ट ये कहां जाएगा? इसके पास। करें करें, ध्यान से देखना, ध्यान से, ध्यान से देखेंगे। CH3, इसके पास H आएगा, एंटी मार्कोनिकॉफ लगा, बहुत बढ़िया। फिर यहां पर CH2 के साथ क्या आ जाएगा? B H, और उसके नीचे क्या जुड़ जाएगा? CH2 CH2 CH3, ये देखिए ऐसा दिखा, यहां पर ये पूरा पार्ट आगे चला गया, ये तो यहां से क्या जुड़ा BH, ये देखो, और ये नीचे जुड़ गया। इसको अपन क्या कहेंगे बताओ? पहले क्या था? प्रोपाइल बोरेन, डाइप्रोपाइल बोरेन। अब आएगा तीसरा मॉलिक्यूल। कौन सा मॉलिक्यूल? तीसरा मॉलिक्यूल। ले आओ उसको, ले आओ, पकड़ के लाओ उसको, पकड़ के लाओ भाई को। अच्छा मैं इसको ऐसा लिख दूं क्या, आपको अगर कोई आपत्ति ना हो तो? देखो ये वाला और ये वाला दोनों सेम है क्या? नहीं, तो इसको मैं ऐसा लिख दूं 2 और फिर क्या है BH, तो B और H को ऐसा लिख सकते हैं। हाँ, और हम समझ गए सर क्यों लिख रहे हो, क्योंकि ये फिर से इसको माइनस बना देगा और ये फिर से प्लस। और अब आपका तीसरा मॉलिक्यूल आने वाला है, क्योंकि आपने तीन लिए थे, पहला, दूसरा और अब तीसरा। मैंने कहा ठीक है, टेरन टेरन, ये देखो आ गया। अब देखो सर फिर से एंटी मार्कोनिकॉफ, हमने पढ़ा भैया पुअर कौन है, ये रहा, तो पुअर को अमीर बनाना है, और भैया जो क्या है गरीब है उसको फिर जो पुअर है उसको अमीर बना दो। तो ये पूरा पार्ट, ये वाला पूरा पार्ट जाएगा, ओ ला ला ओ ला ला। देखो अब क्या करना है, प्यार से इसको लिखो पहले CH3, ठीक है, फिर क्या लिखोगे C, H के साथ H गया, क्या हो जाएगा CH2, अब CH2, ठीक है। अब इसके साथ क्या जुड़ेगा सर, B जुड़ेगा, ये B, ये जुड़ा, और B के साथ ऑलरेडी पीछे दो लगे हुए, क्या लगे हैं, पूरे दो लगे हुए। देखिए पहले मैं बता दूं इसको, मैं कर देगा सब जुगाड़ करेगा, आप टेंशन मत लो। देखो अब क्या होगा, B के साथ कितने लगे हैं, दो, कौन कौन है, CH3, CH3, CH2 और CH2 का होल 2, ऐसा लगा हुआ है पूरा, ऐसा लगा हुआ है पूरा। और अगर आप चाहो तो मैं वहीं पर उसको ओपन करके भी दिखा दूंगा, मैं वहीं पर ओपन करके भी दिखा देता हूं अच्छे से। देखो बस थोड़ा सा मेरे को दिक्कत आएगी, मैं बना दूंगा। ये दो हो गए और एक ये लगा है, पहले इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। चलो ऊपर, चलो चलो चलो, ये देखिए सर, ये बन गया आपका कंपाउंड, दिख रहा है, और ये कहलाएगा ट्राई प्रोपाइल बोरेन। क्या कहलाएगा बेटा? ट्राई प्रोपाइल बोरेन। ये बनता है आपका। तीन आपने प्रोपाइल लिए थे, सॉरी तीन आपने प्रोपीन लिए थे और उसकी रिएक्शन आपने कराई बोरेन से। किससे कराई? बोरेन से। और एक रूल लगा जिस रूल का नाम था anti Markovnikov rule, poor gets richer, richer gets poorer, और आपका ये कंपाउंड तैयार हुआ है। अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी तो बाकी है, अभी तो बाकी है, अभी तो पिक्चर बाकी है, क्योंकि सर आपने पढ़ा है जब भी एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगता है तो एक रिएजेंट आता है, उस रिएजेंट का नाम चाहिए मेरे को, सबको पढ़ा है मैंने। एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगने के लिए एक रिएजेंट आता है, उस रिएजेंट का नाम चाहिए मेरे को। सर चाहिए चाहिए चाहिए, रो दूंगा रो दूंगा नहीं तो। चलिए सर क्या था वो रिएजेंट मैं बताता हूं आपको। ये हो गया ना, चले आगे। चलो अब देखो प्यार से, प्यार से देखना भैया, इसको बना लें पहले, देखो कितना शानदार बनाएंगे। ये देखिए, और अब इसमें आपने डाला था भैया तीन बार एंटी मार्कोनिकॉफ लगाया है, तो भैया परऑक्साइड भी तीन बार आया होगा कुछ ऐसा। तो सर यही रिएजेंट की तो बात कर रहे थे आप, परऑक्साइड की। जी हाँ, तो यहां परऑक्साइड भी कितनी बार आया है? तीन बार। क्यों? एक बार इधर एंटी मार्कोनिकॉफ लगा, एक बार परऑक्साइड, एक बार इधर लगा, एक बार परऑक्साइड, एक बार इधर लगा परऑक्साइड। तो अब परऑक्साइड को कैसा लिखा जा सकता है वो देखो, ये जो H2O2 होता है इसको मैं OH OH लिख सकता हूं ना, बात तो वही है, बात तो वही है, बात तो वही है। तो देखिए एक परऑक्साइड यहां, एक परऑक्साइड यहां और एक परऑक्साइड यहां, दिख रहा है? दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? अब देखना क्या होगा, अब देखना सर यहां से टूटेगा, यहां से टूटेगा और यहां से टूटेगा, एक ये टूटेगा, एक ये टूटेगा और एक ये टूटेगा। दिखा? अब समझो कितने प्रोपाइल खाली हो रहे हैं सर? तीन प्रोपाइल खाली हो रहे हैं। कितने प्रोपाइल? तीन, 1 2 3 प्रोपाइल, 1 2 3, और 3 OH को लेके क्या बना लेगा? CH3, CH2, CH2 और OH। ऐसे कितने मॉलिक्यूल मिल जाएंगे सर? तीन। तीन आपके पास प्रोपाइल अल्कोहल बन जाएंगे, तीन आपके पास प्रोपाइल अल्कोहल, मतलब आखिरी वाले कार्बन पे OH और बीच वाले कार्बन पे हाइड्रोजन लग गया, ये हमें पता था, हमने कहा अच्छी बात है। और क्या बचा सर? B के पास 3 OH, तो B भी तो 3 OH बना रहा है। ये देखो और ये BOH3, जब आप P block पढ़ते हो तो इसको लिखा जाता है H3BO3, which is known as boric acid. क्या कहते हैं सर? Boric acid. लेकिन हमें तो इससे मतलब था सर, हमारा ये कंपाउंड था। ये आपके सामने रिएक्शन हो गई और ये बन गया प्रोपाइल अल्कोहल या फिर प्रोपेन 1 ऑल। ये तैयार हो गया आपके सामने, देख लीजिए। It is known as propyl alcohol, it is known as propyl alcohol. ये आपके सामने पूरी रिएक्शन थी, <coughs> जल्दी देख लीजिए, बढ़िया तरीके से देख लीजिए एक बार, शानदार तरीके से, मजेदार। आपको इतनी लिखनी नहीं होती है, आपको ये पूरी मैकेनिज्म लिखनी नहीं होती है, लेकिन सर आपको जब तक पता नहीं होगा कि क्या हुआ तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मैंने आपको बता दिया। नहीं तो अपन तो कहते हैं H इधर लगा दो, OH इधर लगा दो, खत्म हो जाता। लेकिन मैंने आपको पूरा समझा दिया क्योंकि भैया ये कईयों को समझ में नहीं आता है। हाइड्रोबोरेशन इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये यहां पर तीन बार क्यों हुई? क्योंकि तीन अपन ने प्रोपीन लिए थे, तीन प्रोपीन लिए थे, तीनों ने हाइड्रोजन को हटा के बोरोन के साथ बॉन्ड बना लिया, इसलिए पहले बना propyl borane, dipropyl borane, tripropyl borane, ये अपन को देखने को मिला। चलो पीछे देखो एक बार क्या है, आ जाओ। Alkene reacts with diborane in the presence of THF। THF एक रिएजेंट था, tetrahydrofuran, as solvent to form alkyl boranes. Alkyl boranes बना था ना, propyl borane, dipropyl borane, tripropyl borane, वो alkyl borane are then oxidized and hydrolysis by the addition of hydrogen peroxide in aqueous base. फिर हमने हाइड्रोजन परऑक्साइड को लेके आए और कौन सा रूल हमारा कंफर्म हुआ? Anti Markovnikov rule. ये देखो, ये प्रोपीन था, ये देखो B2S6 अपना डाइबोरेन, H2O2 और साथ ही साथ पानी लिया। और मैं कहता हूं कि सर अभी जो मैंने मैकेनिज्म बताया वो इस सब की वजह से हुआ, लेकिन यहां पर क्या ऐड हो रहा है? पानी ऐड हो रहा है। क्या ऐड हो रहा है भैया? पानी ऐड हो रहा है। अगर करना होता मेरे को तो मैं एक झटके में करके बता देता आपको रिएक्शन। देखिए पानी ऐड हो रहा है ना, देखिए मैंने क्या बोला, हर तरीका बताऊंगा मैं। कौन सा रूल लग रहा है यहां पर? Anti Markovnikov rule. कौन सा रूल लग रहा है भैया? Anti Markovnikov rule. हमेशा याद रखना हाइड्रोबोरेशन में या जब भी अपन ये करेंगे उसमें पानी लगता है। उसमें क्या लगता है सर जी? पानी लगता है। वो सॉरी एंटी मार्कोनिकॉफ लगता है, जिसके प्रेजेंस में होगा H2O2 के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में? H2O2। अब ध्यान से सुनना सर, हमने पढ़ा है यह होता है H+ और OH माइनस, और एंटी मार्कोनिकॉफ क्या कहता है? पुअर को रिच बनाओ, रिच को पुअर बनाओ। सर ये रिच है तो रिच को पुअर बनाओ ना रे, रिच को पुअर बनाओ ना रे, और जो पुअर है उसको अमीर बनाओ ना रे। तो देखो ना CH3 भाई के पास आ जाएगा CH और लग जाएगा H, और फिर CH2OH OH, ये देखिए। और जो पीछे बताया वो पूरा प्रोसेस था जैसे ये रिएक्शन होती है। तो दोनों तरीके समझाएगा भाई, कान यहां से पकड़ो या यहां से पकड़ो, कान ही पकड़ाता है लेकिन तरीका अलग है। ये पूरा मैकेनिज्म हो गया और ये लो ये शॉर्टकट, वही वाली बात, ठीक है। तो देखिए, here the net addition of HOH to alkene is in accordance with anti Markovnikov rule. कौन सा रूल लगता है भैया हाइड्रोबोरेशन में? याद रखना एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगता है। It is an important method for preparing primary alcohol. कौन सा अल्कोहल मिला? Primary alcohol. पीछे भी अगर आप देखेंगे तो प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है। In the above reaction H कहां से आता है? B2S6 से, अपने पास आया भी था पीछे देखो, यहां पर जो ये H आ रहे थे ये कहां से आया? B2S6 से आया। किससे आया? B2S6, मतलब बोरेन से, इसी से H मिला ना। और OH कहां से मिला? OH कहां से मिला? परऑक्साइड से। कहां से मिला? Peroxide. And OH comes from H2O molecule in the presence of peroxide. पानी भी था ना उसके अंदर, लेकिन वो परऑक्साइड के माध्यम से ही मान के चलो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। समझ गए? बढ़िया रिएक्शन थी, नोट डाउन करिए जल्दी। तो ये शॉर्टकट, टेरेन टेरेन, खत्म खत्म। पहले वाले में फ्रॉम अल्कीन से हाइड्रेशन कराया था, मार्कोनिकॉफ लगाया था। हाइड्रोबोरेशन नाम देखो, एंटी एंटी एंटी, बस यही करते रहना। अरे एंटी एंटी नहीं करना है, एंटी एंटी मार्कोनिकॉफ। चलो भैया जल्दी नोट डाउन करो। हो गया कंफर्म पक्का? ये लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लिया, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए हो गया नोट डाउन, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो आगे बढ़े। बहुत शानदार, ये देखिए sir, hydrolysis of haloalkane. Sir मैं कहूंगा सबसे आसान प्रोसेस, देखिए बहुत शानदार। By hydrolysis of haloalkane, haloalkane का क्या कर दो सर? हाइड्रोलिसिस। इसमें अपन लेते हैं सर एक्वस KOH। Sir इससे बढ़िया कोई रिएक्शन नहीं, अल्कोहल बनाने की इससे कोई बढ़िया रिएक्शन नहीं। ये देखिए, कराओ किससे सर जी? हमारा KOH, okay, कैसा है? एक्वस। अल्कोहलिक मत लेना रे बाबा रे बाबा, इथीन बना देता है। चलो अब देखो कितनी प्यारी बात है, कितनी सुंदर बात है।
ये KCl plus CH3 CH2OH। Sir ये बन गया अल्कोहल, ये बन गया अल्कोहल। और पता है सर ये जो प्रोसीजर है ये दो मैकेनिज्म पे चलता है, और दोनों मैकेनिज्म मैंने आपको पढ़ाए हैं, SN1 और SN2। अब बोलोगे सर ये क्या, मैंने कहा SN1 भैया सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर, और SN2 मतलब सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक बायोमोलिकुलर। डिपेंड करता है कौन सी डिग्री का आपने कार्बन लिया हुआ है। चलो एक क्वेश्चन जल्दी बताओ, SN1 का रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है और SN2 का रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है? कमेंट में जल्दी, कमेंट में पढ़ा है मैंने हेलो अल्केन में, जल्दी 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 जल्दी। In presence of aqueous sodium और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। RX मतलब यही आपका एग्जांपल के साथ लिया मैंने, प्लस KOH aqueous, ये देखिए तो भैया KX निकल जाएगा और ROH बन जाएगा। Reaction will follow either SN1 और SN2 mechanism, depend करेगा ये कौन सी डिग्री का है। अब फिर ऑर्डर आ जाएगा, SN1 में डिग्री कौन सी अच्छी होती है, टर्शरी। SN2 में कौन सी अच्छी होती है, मिथाइल वाला। मिथाइल वाला है तो SN2 के थ्रू चला जाएगा, और टर्शरी है तो किसके थ्रू चले जाएगा, SN1 के थ्रू चला जाएगा। जल्दी नोट डाउन करिए सर, इससे आसान तो कुछ भी नहीं है सर, इससे आसान तो कुछ भी नहीं है। जल्दी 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 जल्दी। और भैया ये बहुत तगड़ी रिएक्शन है, तो इस पे तो कुछ बनता है सर, क्या बनाना है सर, इस पे तो कुछ अच्छा बनता है, चमका लिखना। हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल, आजकल बच्चे बोल रहे हैं सर खूब दिल दिल बना रहे हो, ऐसी बात क्या है? मैंने कहा कोई बात नहीं है। चमका जल्दी लिखेंगे चमका, और फिर स्टार्ट करते हैं इसके बाद थर्ड वाला कि तीसरी कौन सी प्रोसेस है। सर सेकंड वाली कितनी आसान थी, कितनी शानदार थी एक बार। अब तीसरी कौन सी प्रोसेस है सर जिससे अल्कोहल बनाया जा सकता है? मैंने कहा काम की प्रोसेस है, काम की प्रोसेस है। अभी आपने देखा अपन ने अल्कीन से बनाना सीख लिया अल्कोहल को, पहली हो गई, इसमें दो पड़े। <clears throat> फिर हेलो अल्केन से बनाना सीख लिया, किससे सीख लिया? हेलो अल्केन से क्या अल्कोहल बनाना सीख लिया। अब तीसरा नंबर शायद मेरे को लग रहा है कि एल्डिहाइड या कीटोन आना चाहिए, तीसरा मेरे को लग रहा है एल्डिहाइड या कीटोन आना चाहिए। जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी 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 जल्दी, हो जाए तो बताइएगा, हो जाए तो बताइएगा। चलो ये देखिए, अरे आ गया, क्या कहा था मैंने? अब एल्डिहाइड और कीटोन से, एल्डिहाइड और कीटोन से पहले बात को समझना sir. Sir aldehyde and ketone से दो तरीके हैं सर। कितने तरीके हैं सर? दो तरीके। आप दो तरीके से अल्कोहल बना सकते हो। एक तो रिडक्शन करा के, क्या करा के सर? रिडक्शन। रिडक्शन कराओगे तो भी आपको अल्कोहल मिल जाएगा। और अपन सब जानते हैं रिडक्शन कराने के लिए अपन को लगता है रिड्यूसिंग एजेंट। क्या लगता है सर जी? रिड्यूसिंग एजेंट, क्योंकि सर रिडक्शन कौन कराएगा? रिड्यूसिंग एजेंट। 10th में पढ़ा है। एग्जाम्पल LiAlH4, lithium aluminium hydride, या फिर NaBH4, ये भी बहुत बढ़िया है। या तो फिर आप कैटलिस्ट ले लो। क्या ले लो? कैटलिस्ट। कैटलिस्ट बोले तो निकल, प्लैटिनम, पैलेडियम, इनके प्रेजेंस में भी आप करवा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। ये सारे के सारे क्या होते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं। रिडक्शन कराने के लिए आपको इनकी जरूरत पड़ती है, इनको कहा जाता है रिड्यूसिंग एजेंट्स। रिड्यूसिंग एजेंट कौन कौन है? ये दोनों, ये वाला और ये वाला, ये आपका कैटलिस्ट है। या फिर एक और तरीका है, आप एल्डिहाइड और कीटोन की रिएक्शन किससे करा दो सर? ग्रिग्नार्ड, RMgX, बहुत शानदार, इससे भी आपको अल्कोहल मिलता है। पहले मैं आपको रिडक्शन पढ़ाऊंगा, फिर मैं आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पढ़ाऊंगा। सर इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं अभी आपको एक बात बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है। जल्दी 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 जल्दी, बहुत शानदार तरीके से करेंगे, बहुत मजेदार तरीके से करेंगे, जल्दी करेंगे, जल्दी करेंगे, जल्दी करेंगे। चलो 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 चलो, चलिए करें। हटा दूं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। चलो <coughs> चलो भैया उठाओ एल्डिहाइड। एक बेसिक सा एल्डिहाइड उठाता हूं पहले। ये देखो कितना क्यूटी सा एल्डिहाइड है, कितना क्यूटी सा एल्डिहाइड है। अब भैया रिडक्शन करवाना है। अभी आपने पढ़ाया सर रिडक्शन कर रहे हैं अपन, किसका? एल्डिहाइड का रिडक्शन और कीटोन का रिडक्शन। मैंने कहा अभी कौन है? एल्डिहाइड। एल्डिहाइड का कर रहे हैं तो सर इसके लिए रिएजेंट ले लो। मैंने कहा कौन सा sir? Reducing agent, lithium aluminium hydride, बहुत तगड़ा रिएजेंट है। बाबा रे बाबा, ये हाइड्रोजन देता है। क्या देता है? हाइड्रोजन। मान लो इसने दो हाइड्रोजन दे दिए सर, हाइड्रोजन ऐसा नहीं है दो तीन ही मिलेंगे, इनके पास अनलिमिटेड हाइड्रोजन है, जितने चाहिए हो। अब देखो बहुत सुंदर बात बताऊंगा <coughs> सर, एक बॉन्ड ये टूट जाता है, एक बॉन्ड, अगर एक बॉन्ड टूट गया तो एक वैलेंसी इसकी फ्री और एक वैलेंसी इसकी फ्री होगा क्या नहीं? मेरे हाथ ऐसे बंधे हुए थे, अगर मेरा हाथ छूट गया तो एक वैलेंसी ये फ्री, एक वैलेंसी ये फ्री, है क्या नहीं? हाँ सर सही बोल रहा हूं। मतलब एक वैलेंसी ऑक्सीजन की फ्री हो गई और एक कार्बन की। आपके पास कितने हाइड्रोजन है? दो दो दो। एक भाई को दे दो, एक इस भाई को दे दो और एक इस भाई को दे दो। मैंने कहा देखे देखो CH3, फिर देखो C के पास एक हाइड्रोजन आ जाएगा और एक ऑलरेडी था, क्या हो जाएगा CH2। ऊपर O था, O के पास भी एक हाइड्रोजन आ जाएगा, क्या बन जाएगा OH। देखिए सर अल्कोहल बन गया है, देखिए सर अल्कोहल बन गया है, देखिए अल्कोहल तैयार हो गया है। कोई दिक्कत की बात नहीं है इस अल्कोहल में। एक बार देखिए, समझिए, फिर समझाइए। कोई दिक्कत? जल्दी जल्दी सोचिए फिर बताइए, जल्दी जल्दी जल्दी। कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई दर्द? अब समझो बात को। एक इंपॉर्टेंट लाइन, पहले एक क्वेश्चन और कराऊंगा, पहले एक क्वेश्चन और। चलो ट्राई करो इसको। इसका भी लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के प्रेजेंस में, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। चलो आप लोग करके बताओ क्या कंपाउंड बनेगा। कंपाउंड का नाम बताना, कंपाउंड का नाम बताना, कंपाउंड का नाम बताना थोड़ा, कंपाउंड का नाम बताना थोड़ा, जल्दी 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 जल्दी। हो गया? अरे बहुत इजी है। ये बॉन्ड टूटेगा, एक इसकी फ्री, एक इसकी फ्री, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर। देखो CH3 CH2 दिख रहा है, फिर CH2 दिखा, CH2, कितने तीन हो गए। अब इस कार्बन पे देखना, इस कार्बन पे एक तो ऑलरेडी था, एक और आएगा तो कितने हो जाएंगे, दो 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 दो, और फिर OH। OH कैसे आया सर? O तो था, एक H ऊपर चला गया। सिंपल सा रिडक्शन है सर। अब समझो मैं क्या समझाना चाहता हूं। <coughs> सर फंक्शनल ग्रुप कहां है? ये रहा फंक्शनल ग्रुप, यही होता है एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप। हाँ सर, एल्डिहाइड के फंक्शनल ग्रुप से कितने कार्बन जुड़े हैं? एक, ये मेन कार्बन। अब मेन कार्बन से कितने कार्बन जुड़े हैं सर? एक, मतलब ये प्राइमरी एल्डिहाइड है। कौन सा एल्डिहाइड है सर? प्राइमरी एल्डिहाइड है। ये भी देखिए एक कार्बन जोड़ा है, क्या है? Primary aldehyde. और इधर अल्कोहल क्या बना है? देखिए सर मेन कार्बन, मेन कार्बन से एक ही जोड़ा है सर, प्राइमरी अल्कोहल बना है। बात को समझिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। यहां पे भी क्या है? प्राइमरी अल्कोहल ही बना है। देख लीजिए आप, प्राइमरी अल्कोहल है, मेन कार्बन, मेन कार्बन से सिर्फ एक कार्बन। सर जब एल्डिहाइड प्राइमरी है तो आपका अल्कोहल भी क्या होगा? प्राइमरी होगा।
एल्डिहाइड भी क्या होगा? प्राइमरी होगा। लेकिन एक चीज समझूं सर, कुछ लोग ये कहते हैं सर एल्डिहाइड तो हमेशा प्राइमरी रहेगा, सेकेंडरी तो होगा नहीं। तो मैंने कहा नहीं, मिथाइल भी एक एल्डिहाइड होता है। हैं, मिथाइल भी होता है? मैंने कहा हाँ। कहां होता है बताओगे सर? पहले इसको नोट डाउन करो फिर बताता हूं, जल्दी नोट डाउन करो इसको। तो अभी बस इतना समझना है कि जिस डिग्री का एल्डिहाइड आप लेते हो उसी डिग्री का अल्कोहल आपको मिलता है। अगर आपने जो डिग्री यहां ली थी वही डिग्री यहां मिलेगी। तो सर वो तो कॉमन सी बात है, डिग्री थोड़ी बढ़ेगी। मैंने कहा देखो बताऊंगा, सब बताऊंगा, सब बताऊंगा, कर लिया था नोट डाउन। अब देखो एक और, अब मैं किसको लेने जा रहा हूं ध्यान से देखना, सब जानते हो इसको। हाँ सर ये तो हमारा फर्स्ट मेंबर एल्डिहाइड का फॉर्मल्डिहाइड। हाँ हाँ हाँ, आप बताओ भाई। हाँ हाँ सर, इसके पास तो प्राइमरी नहीं है, ये तो 0 डिग्री होगा, होगा ना 0 डिग्री, क्योंकि मिथाइल एक ही कार्बन है, तो ये क्या कहलाएगा? 0 डिग्री। क्या कहलाएगा? 0 डिग्री। और 0 डिग्री कुछ होता नहीं है, लेकिन मैंने आपको बताया था याद रखना। तो अब सर अभी आपने पढ़ाया अगर एल्डिहाइड प्राइमरी है तो अल्कोहल भी प्राइमरी, अगर यहां पर एल्डिहाइड 0 डिग्री है, मिथाइल वाला है, तो अल्कोहल भी 0 डिग्री बनना चाहिए। मैंने कहा देखते हैं, मैंने कहा भगवान की दुआ से होना तो यही चाहिए। जय श्री राम। चलो LiAlH4, lithium aluminium hydride. अब देखना ये बॉन्ड टूटा तो एक इसका फ्री, एक इसका फ्री, एक इसके पास, एक इसके पास, गया क्या नहीं गया? अब देखो, अब देखो सर एक हाइड्रोजन इसके पास गया, ऑलरेडी कितने थे? दो थे, तो कितने हो जाएंगे? 3। ओ, अब ओ के पास भी एक गया क्या सर? देखो क्या बन गया, मिथाइल अल्कोहल बन गया कि नहीं हो गया, जिसको हम 0 डिग्री अल्कोहल भी बोल सकते हैं। बेटा ये कभी होता नहीं है बुक्स में 0 डिग्री, बस याद रखने के लिए मैंने आपको बताया है। तो क्या था, यहां पे भी मिथाइल तो वहां पे मिथाइल अल्कोहल, यहां पे 0 डिग्री, वहां पे 0 डिग्री, यहां पर प्राइमरी, वहां पे प्राइमरी, मतलब जिस डिग्री का एल्डिहाइड होगा उसी डिग्री का अल्कोहल आपको देखने को मिलेगा। तो सर फिर किसी का क्वेश्चन आता है सर एल्डिहाइड 0 डिग्री होता है, अच्छी बात है, यस यस। एल्डिहाइड 1 डिग्री होता है, यस यस। सर 2 डिग्री नहीं होता? मैंने कहा नहीं, 2 डिग्री एल्डिहाइड बनाने की कोशिश करोगे कीटोन बन जाएगा। दिखाता हूं, वो भी दिखाऊंगा, पहले इसको नोट डाउन करो, पहले इसको नोट डाउन करो। मैंने क्या बोला सर, हर एक चीज बताऊंगा आपको, कुछ नहीं छोड़ूंगा, जल्दी जल्दी। अच्छा कुछ लोग ने ये देखा होगा पीछे डबल बॉन्ड भी था, तो भैया डबल बॉन्ड से कोई लेना देना नहीं था। देखिए double bond as it is था, उसका काम था एल्डिहाइड को निपटा के अल्कोहल में बदल दो। चलो ऊपर का तो पढ़ लो रे, reduction of aldehyde and ketone with LiAlH4, it is better reducing agent for the conversion of carbonyl group.
<coughs> इनटू अल्कोहल, यही हुआ। कार्बोनिल ग्रुप का मतलब होता है CO। LiAlH4 is soluble in ether, the common solvent, as it does not reduce the carbon carbon double bond। ये देखिए कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड को छेड़छाड़ी उसने नहीं करी। तो ये था भैया रिडक्शन ऑफ एल्डिहाइड। अब अपन देखेंगे रिडक्शन ऑफ कीटोन। देखे तो सर इसका सेकेंडरी होता है कि नहीं होता, मैंने कहा चलो देख लेते हैं, चलो जल्दी जल्दी, हो गया हो गया, चलो चमका ना। अब देखो कीटोन, ये देखिए सर आपका कीटोन, कीटोन इटसेल्फ सेकेंडरी होता है। चेक करिए, दो लोग लगे, कितने लोग लगे हैं? दो, तो ये सेकेंडरी है। कौन? कीटोन अपने आप में क्या है? सेकेंडरी है, इसलिए एल्डिहाइड कभी सेकेंडरी नहीं होता। कराओ इसका रिडक्शन कराओ सर, सर हो जाएगा इसका? मैंने कहा अरे क्यों नहीं होगा, मैं हूं ना सर। सर एक डाउट है। मैंने कहा हाँ बोलो। सर जब आपने 0 डिग्री लिया था तो अल्कोहल 0 डिग्री मिला था एल्डिहाइड, जब आपने फर्स्ट डिग्री एल्डिहाइड लिया था तो अल्कोहल भी फर्स्ट डिग्री मिला था। अब आप कह रहे हो कीटोन यहां पर सेकेंडरी होता है, कीटोन इटसेल्फ में सेकंड डिग्री से चालू होता है, तो क्या अल्कोहल भी सेकेंडरी मिलेगा? मैंने कहा देखते हैं भाई, मेरे को नहीं पता कुछ भी ऐसा। मैंने कहा बिल्कुल नहीं पता मेरे को। LiAlH4 lithium aluminium hydride, वही वाला काम। देखो सर ये बॉन्ड टूटेगा, ये टूटेगा तो एक H इधर और एक वैलेंसी यहां हो जाएगी तो एक H इधर। अब देखो CH3 as it is बनाओ, फिर कौन है? कार्बन है, फिर इस CH3 को नीचे लिख लो। अब समझो सर इसके पास एक H आया हुआ है, मैंने कहा ठीक है, फिर बगल में क्या लगा है? OH। अब चेक करो सर कौन सी डिग्री का अल्कोहल है। सर दिख गया, ये मेन कार्बन, मेन कार्बन से 1 2, सर सेकेंडरी अल्कोहल है। सर मतलब हम समझ गए, हम समझ गए क्या कहना चाहते हैं आप। अगर 0 डिग्री का एल्डिहाइड है, मैं ये चीज आपको इसलिए लिखवा रहा हूं क्योंकि काम की है, तो आपको 0 डिग्री का अल्कोहल मिलेगा। क्या मिलेगा? 0 डिग्री का अल्कोहल मिलेगा। एक मिनट एक मिनट, 0 डिग्री का अल्कोहल मिलेगा। अगर आपने प्राइमरी एल्डिहाइड ले लिया तो आपको प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा। बहुत शानदार सर, बहुत शानदार। अगर आपने सेकेंडरी कीटोन ले लिया, कीटोन इटसेल्फ में सेकेंडरी होता है बस, ठीक है, कीटोन इटसेल्फ में सेकेंडरी होता है, ठीक है। तो जैसे ही आपने कीटोन ले लिया तो सर आपको यहां पर सेकेंडरी अल्कोहल मिलेगा। मतलब सर डिग्री में कोई चेंजेस नहीं है, सबको बराबर मात्रा से दिया जा रहा है। भाई तू क्यों नीचे आ रही है? ये देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जल्दी नोट डाउन करेंगे जल्दी। चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? अच्छा इसको एक चीज और लिख सकते हो, यहां चाहो तो सेकेंडरी मत लिखो, क्योंकि कीटोन इटसेल्फ में सेकेंडरी होता है, इसीलिए अपन को यहां पर सेकेंडरी अल्कोहल मिलता है। सर ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कभी ऐसा होता है कन्वर्जन में आपको जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने आपको वहां पर लिख दिया। और ये तीनों केस रिडक्शन के हैं। किसके हैं सर? रिडक्शन के। ये वाला लिख लिया ना, क्योंकि मैं उसको अभी सेंट्रल में लेके आने वाला हूं, सेंट्रल लाइन पे लेके आने वाला हूं उसको। चलो आ जाओ बाबू, ये कब का है? रिडक्शन का खेल है। जब आप रिडक्शन करोगे तब 0 डिग्री एल्डिहाइड का रिडक्शन करोगे 0 degree alcohol, primary aldehyde का रिडक्शन करोगे प्राइमरी अल्कोहल, कीटोन का रिडक्शन करोगे सेकेंडरी अल्कोहल। ये इंपॉर्टेंट लाइन है सर, इसको लगा डाला लाइव झिंगा लाला, 16 17 सान सितारे तोड़ लाऊंगा, सारे फुलझड़ी ये अनार वनार सब लगा लो सर, ऊपर दिल विल बना लो, दिल में बसा के रख लेना सर इसको, बहुत काम की चीज है, बहुत काम की चीज है, अति में काम की चीज है। ये लो, अति में काम की चीज है, इसको बना के रख लो बस। चलिए, क्योंकि अब बारी है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, अब बारी है ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट से, और सर काम की बात है, बहुत शानदार काम की बात है। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का कंफर्म, चालू करूं? चलिए टेरेन टेरेन, ये देखिए sir, by the action of Grignard reagent on aldehyde and ketone and esters. Esters पर बाद में देखेंगे, पहले अपन बात करेंगे एल्डिहाइड पे और कीटोन पे। चलिए, by the action of Grignard reagent on aldehyde, ketone and ester. चलो भैया पानी पी लें, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो हो गया क्या? चलिए अब बढ़ने का काम है सर। अब मैं बोलूं तो मेरा फेवरेट टॉपिक आया है, अब मेरा ग्रिग्नार्ड उतरेगा सर। सबसे पहले बात करेंगे एल्डिहाइड से। बहुत सुंदर बात है सर, सर बहुत सुंदर बात है एल्डिहाइड से। एल्डिहाइड बोले तो ऐसा होता है, जी हां, एल्डिहाइड बोले तो ऐसा होता है। एल्डिहाइड की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मतलब CH3MgBr। Sir Grignard में मैंने एक एग्जांपल ले लिया RMgX methyl magnesium bromide. बहुत बढ़िया रिएक्शन होगी सर, समझना सर, से समझने की कोशिश करना, बहुत शानदार रिएक्शन है।
सर आप सब जानते हैं ऑक्सीजन बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव आदमी है, कहता है बॉन्ड चाहिए मेरे को ऊपर, और ले लेता है और बन जाता है माइनस। अब कार्बन पे भैया उसका इलेक्ट्रॉन चला गया तो वो हो जाता है प्लस। इधर मैग्नीशियम भी अपना दबदबा कायम करता है, कहता है भाई हम तो मेटल हैं, मेटल पॉजिटिव होते हैं। हमने कहा ठीक है भाई। और ये क्लोर है फिर क्या हो जाएगा, नेगेटिव। अब बात यह है सर ये नेगेटिव है तो पॉजिटिव को देख के कहता है आजा आजा, ये पॉजिटिव नेगेटिव को देख के कहता है आजा आजा, और इनके बीच में बात चलती है तो ये इधर और ये पूरा ऊपर लेके इधर, कोई दिक्कत? बनाओ बनाओ CH3C single bond के साथ O minus MgBr। मैंने माइनस क्यों लगाया है? क्योंकि ये लोग आपस में जुड़े हुए हैं। फिर नीचे क्या है, CH3 और बगल में H लगा हुआ है, दिख रहा है? ये एक अनस्टेबल कंपाउंड फॉर्म हो जाता है ऐसा। अब मैग्नीशियम कहता है भाई मेरे को जाने का है, तो कहता अभी तो आया तू, कहता नहीं मेरे को मजा सा नहीं आ रही है, मेरे को नहीं रहना इनके साथ, मेरे को इनके साथ नहीं रहना है। तो भैया मैंने बोला यार ठीक है नहीं रहना है तो फिर क्या कर सकते हैं हम। तो उसने बोला यार भाई कोई तरकीब तो निकालनी पड़ेगी, मेरे को यहां से हंसने का है, अरे यार मेरे को यहां से अठने का है। तो उन्होंने कहा ठीक है भाई हटिया, कोई दिक्कत नहीं है, लो चल कोई दिक्कत। अब उसने बोला मेरे को यहां से हटने का है, हटने का सबसे अच्छा तरीका है भैया पानी डाल दो। मैं तो पानी पानी हो गई। पानी का मतलब हाइड्रोलिसिस करवाया। सर ग्रिग्नार्ड में यही होता है, पहले ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन कराएंगे फिर पानी पानी हो जाएगा। और जैसे ही पानी हुआ तो पानी में दो चीजें होती है, आपको बार बार समझा चुका हूं, H plus OH minus. ये बात मैग्नीशियम को पता चली, कहता है अगर मैं यहां से भग चला, यहां से मैं भग चला तो मेरे को OH मिल जाएगा और OH के साथ बढ़िया बैठूंगा। मैंने कहा ठीक है। तो मैग्नीशियम यहां से भग गया। <coughs> मैग्नीशियम की दो वैलेंसी होती है, एक से तो Br खुश था, दूसरे पे OH आ गया और ये बन गया एक बाय प्रोडक्ट। अब O के ऊपर फिर से माइनस आ गया, लेकिन ऑक्सीजन ने देखा कि भैया वहां हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन को बोला आजा चल आजा। तो हाइड्रोजन कहता है आ जाता हूं मैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखिए CH3 C, फिर नीचे CH3, ये H को साथ में लिख दो, और ऑक्सीजन के पास कौन आया, हाइड्रोजन। ये देखिए सर अल्कोहल बन गया है, ये देखिए सर अल्कोहल बन गया। और ये ऐसा वैसा अल्कोहल नहीं बना है, अगर आप ध्यान से देखें तो ये मेरा अल्फा कार्बन, और अल्फा कार्बन से दो लोग जुड़े हैं, मतलब सर ये सेकेंडरी अल्कोहल है।
क्या है सर? Secondary alcohol. और मैंने एल्डिहाइड लिया था प्राइमरी। सर मैंने एल्डिहाइड लिया था प्राइमरी एल्डिहाइड, मतलब जब मैंने प्राइमरी एल्डिहाइड लिया तो ग्रिग्नार्ड की मदद से मेरे को कौन सा अल्कोहल की प्राप्ति हुई? सेकेंडरी। सर होना भी चाहिए था, क्योंकि ग्रिग्नार्ड ने एक मिथाइल दिया है मेरे को, ग्रिग्नार्ड ने एक मिथाइल दिया है। और सर डिग्री हमेशा एक कार्बन बढ़ाता है, जब एक नया कार्बन आपके पास आएगा तो ऑटोमेटिकली डिग्री बढ़ जाएगी। यही मैं बता रहा था कि अगर आपने प्राइमरी एल्डिहाइड लिया और उसकी रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से कराई तो आपको पक्का मिलेगा क्या? Secondary alcohol. क्या मिलेगा? Secondary alcohol. ये काम की चीज है सर, ये शानदार चीज है। जो ये पढ़ गया उसका काम हो गया सर, जिसको ये बात समझ में आ गई, क्योंकि बात समझना बहुत जरूरी थी। चलिए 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 चलिए, मजा आएगा सर, मजा आएगा। अभी तो लिखो, अभी तो कहानी शुरू हुई है, अभी तो प्राइमरी एल्डिहाइड लिया, अभी मैं लूंगा 0 डिग्री एल्डिहाइड करके देखते हैं अल्कोहल क्या बनता है, क्योंकि 0 डिग्री में 1 डिग्री बढ़ के प्राइमरी अल्कोहल बनना चाहिए। देखेंगे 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 देखेंगे। चलो हो गया चमका। चलिए हटाओ, अब दूसरा पक्का ना। चलिए आ जाओ सर, दूसरा एल्डिहाइड। ओहो, दूसरा फॉर्मल्डिहाइड ले लिया सर, फॉर्मल्डिहाइड ग्रिग्नार्ड से CH3 MgBr dry ether के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में? ड्राई ईथर के प्रेजेंस में। अब ध्यान से सुनिए, ध्यान से, वही वाला प्रोसेस, ये ऊपर जाएगा तो ये माइनस, ये प्लस। मैग्नीशियम बोलता है हम पॉजिटिव और ये नेगेटिव। अब देखो क्या होगा सर, बहुत शानदार। ये माइनस किसको अप्रोच करेगा? प्लस वाले को, और ये प्लस किसको अप्रोच करेगा? माइनस वाले को। बस जोड़ दो सर, H C ऊपर सिंगल बॉन्ड वो हो गया, O के ऊपर माइनस था, MgBr आके इससे जुड़ गया है, खुश हो गए ये लोग। अब बगल में कौन है? बगल में H है, और ये CH3 कहां गया? नीचे गया सर। ये कहानी है, ये फिर से एक अनस्टेबल वाला कंपाउंड जो बीच में एक इंटरमीडिएट कंपाउंड बनना था वो बन चुका है। अब बात आ रही है सर क्या, अब बात आ रही है आगे क्या। तो भैया मैग्नीशियम बोलता है मेरे को जाना है, मेरे को यहां नहीं रहना है। तो फिर इन्होंने कहा ठीक है भैया हाइड्रोलिसिस करवा दो। सेकंड पॉइंट, हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है H plus और OH माइनस।
यही होता है। अब समझो, समझो सर कुछ नहीं होगा, यहां से ये Mg गायब, और Mg क्या बनाएगा, एक पे Br एक पे OH, यही होगा। अब क्या बचा, अब क्या बचा वो देखना। ये कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है, 2, और इधर क्या है CH3, तो CH3 CH2, उसके बाद O और साथ में H लग जाएगा, तो ये देखिए OH बन गया, ये देखिए। और अगर मैं आपको बोलूं, अगर आप ढंग से देखो तो सर ये मेरा अल्फा और अल्फा से एक जुड़ा है, that means ये प्राइमरी अल्कोहल है। क्या है सर, प्राइमरी अल्कोहल। और फॉर्मल्डिहाइड कौन सा था सर? सर हम इसको चुपचाप से कहते हैं 0 डिग्री एल्डिहाइड। तो सर एक डिग्री बढ़ गई, एक डिग्री बढ़ गई, डर गई डर गई, जीरो से प्राइमरी, जीरो से प्राइमरी। जल्दी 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 करेंगे भैया, जल्दी करेंगे, जल्दी करेंगे भैया, जल्दी करेंगे, हो जाए तो बताइएगा। अब बारी कीटोन की। अच्छा सर सेकेंडरी एल्डिहाइड नहीं होता, मैंने कहा अभी तो बताया था सेकेंडरी एल्डिहाइड नहीं होता, कीटोन होता है। अब कीटोन से करेंगे। समझ में आया क्या नहीं, समझ में आया क्या नहीं भाई? पहले जल्दी चमका हो जाए, पहले जल्दी चमका हो जाए, जल्दी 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 चमका हो जाए, फिर बात करेंगे आगे की। <clears throat> जल्दी चमका हो जाए फिर बात करेंगे आगे की, और बहुत शानदार बात करेंगे आगे की। जल्दी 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 हो जाए तो बताइए, हो जाए तो बताइए। चलो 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 चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, हो गया, कंफर्म कंफर्म। चलिए यस, अब करेंगे सर एल्डिहाइड हो गया है, अब बात करेंगे कीटोन के साथ। कीटोन को भी नहीं छोड़ेंगे सर, किसी को नहीं छोड़ेंगे, कीटोन को भी नहीं छोड़ेंगे, सबको पकड़ लेंगे, कहीं नहीं छोड़ेंगे सर किसी को। आ जाओ। कीटोन क्या होता है सर? सर दोस्त है, बहुत बढ़िया दिखता है, ऐसा कुछ है कीटोन। मैंने कहा हाँ सर इसमें भी उसी को ले लें, मैंने कहा हाँ ले लो भाई, को ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। CH3MgBr, बहुत छोटा सा ग्रिग्नार्ड है, बढ़िया ग्रिग्नार्ड है, आसान ग्रिग्नार्ड है, इसलिए अपन इसको लेके चलते हैं। अब देखो सर वही वाली बात, ऑक्सीजन बहुत दोगला आदमी है सर, माइनस, और ये भैया प्लस, ये क्या हो जाएगा प्लस, और ये भैया माइनस, तो प्लस वाला किधर इधर, माइनस वाला किधर इधर। चलो चलो चलो, क्या बचा CH3 C, C के साथ नीचे जुड़ जाएगा CH3, फिर ऊपर O, minus पे क्या जाएगा MgBr plus, और साइड में क्या है CH3 है। देखो साइड में भी CH3, ये दोनों CH3, एक नीचे आ गया CH3, ऊपर MgBr। अब फिर वही वाली बात, MgBr रोने लगा, कहता सर हमको जाने का है, तो किधर जाने का है, पानी पानी है गई। ये देखो तो यहां से टूटने वाला है ये। फिर क्या होगा सर, नाचू मैं, ठीक है MgBr। अब क्या बचा देखो, आप बहुत प्यार से CH3 C CH3 नीचे CH3। अब मैंने कुछ नहीं किया, अब सीधे O, O ने किसको बुलाया, H को, क्या बन गया सर, अल्कोहल। अब मैं कहता हूं आप डिग्री बताओ सर, ये रहा मेन कार्बन, मेन कार्बन से कितने लोग जुड़े हैं सर, 3, मतलब कौन सी डिग्री हो गया, टर्शरी अल्कोहल। क्या हो गया सर, टर्शरी अल्कोहल। ये बात आपके जानने की है सर, ये होता है टर्शरी अल्कोहल। इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है सर? ये बहुत जानदार था जो आपको पता ना था सर। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पे यही चीजें देखने को मिलती हैं, बहुत जरूरी चीज है सर, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। जल्दी नोट डाउन करो, बिल्कुल बिल्कुल, पहले ग्रिग्नार्ड से कराएंगे फिर हाइड्रोलिसिस करा देंगे, बस इतना सा काम है। पहले ग्रिग्नार्ड से कराएंगे और फिर हाइड्रोलिसिस करा देंगे, बस इतना सा काम है। इतना कर दिया अपना काम हो जाएगा, इतना कर दिया अपना काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी बीच में अपन को। चलो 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 चलो, हो जाए तो बताइए, हो जाए तो बताइए। चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए क्लियर करें, पक्का चमका ना, एक बार जल्दी लिखो सर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट चमका, जल्दी लिखेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट चमका। अब देखिए action with Grignard's reagent, action with Grignard's reagent. अगर आपने फॉर्मल्डिहाइड लिया तो फॉर्मल्डिहाइड आपका 0 डिग्री होता है, तो आपको यहां मिलेगा 1 डिग्री अल्कोहल। क्या मिलेगा, 1 डिग्री अल्कोहल। लेकिन फॉर्मल्डिहाइड की जगह आपने अगर 1 डिग्री एल्डिहाइड लिया, कोई सा अदर एल्डिहाइड फॉर्मल्डिहाइड को छोड़ के, तो आपको यहां मिलता है सेकेंड डिग्री अल्कोहल, 101%।
और अगर आपने यहां कीटोन लिया, कोई भी कीटोन दुनिया का, आपको मिलेगा टर्शरी अल्कोहल, क्योंकि कीटोन इटसेल्फ में 2 डिग्री होता है। तो सर ये काम की चीज थी जो आपको आज पता होनी चाहिए थी, ये लिटरली काम की चीज थी जो आपको आज पता होनी चाहिए। ठीक है, ये चीज आप देखिए एक बार, ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको वही बना दे दोनों साइड कि सर इसको दिल में बसाना है, इस पे काम होता है, इस पे क्वेश्चन बन जाएगा, इसीलिए इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। चलो तो इसको कहां बना के रखना है? दिल में, बिल्कुल तरीके से। चलो पक्का जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 <clears throat> जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ रहे हैं? कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का कंफर्म? चलिए चलिए तो आगे बढ़े, कंफर्म, जल्दी नोट डाउन करिए इसको। सर ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या कोई दिक्कत की बात तो नहीं है इसमें? बहुत शानदार चीज थी सर, ये आपको पता होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट था यहां का। मैं आपको एक बात बोलूं तो सबसे इंपॉर्टेंट, जितने इसमें इंपॉर्टेंट और 5 स्टार करना है ना, कर लीजिएगा सर, काम की चीज है, एकदम काम की चीज है। तो सर ये था आज कुछ प्रिपरेशन। अभी ईथर बाकी है, ईथर अपन देखेंगे नेक्स्ट में, क्योंकि सर फिर वो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, क्योंकि अभी कुछ प्रिपरेशन और है। तो आज अपन ने देखा preparation of alcohol part 1, कल देखेंगे इसका पार्ट 2। सर मजा आने वाला है, बहुत शानदार मजा आने वाला है। पहले मैं सोचा हूं एक दो क्वेश्चन होमवर्क दे देता हूं, मजा तो तभी है ना। ये लीजिए, एक दो होमवर्क दे देंगे तो बहुत शानदार हो जाएगा। ठीक है, इसकी पहले रिएक्शन ग्रिग्नार्ड से कराना और फिर उसके बाद पानी डाल देना। तो और इसका आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में चाहिए। कमेंट सेक्शन बोले तो अपने लाइव कमेंट नहीं, नॉर्मल कमेंट में, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन होमवर्क के लिए, देखें तो किस किस से बनता है। सेकंड, मजा तो तभी आएगा ना कौन कौन तेज होता है, क्योंकि चीज अगर सिखा दी है तो भैया आंसर में चाहिए भी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये लीजिए सर, करके दिखाएं, करके दिखाएं। ये दो होमवर्क क्या दे दिया सर जी? होमवर्क। मजा तो तभी आएगा।
चलो जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे सर, जल्दी नोट डाउन करेंगे। बहुत शानदार, बहुत <coughs> शानदार, जल्दी। कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई दर्द अगर है तो बता दो। वैसे तो दर्द होगा नहीं, <coughs> वैसे तो दर्द होगा नहीं। क्लियर है? पक्का कंफर्म करूं? चलिए एक बार मैं आपको दिखा देता हूं आज क्या क्या स्क्रीनशॉट थे। ये था एक, ये था एक, ये था हाइड्रोबोरेशन वाला, पूरा बताया मैंने पीछे, और ये फ्रॉम अल्कीन से चालू हुआ था जिसमें अपना एसिड कैटलाइज्ड। तो सर ये थे आज जिसपे आज होता है समाप्ति, आज होता है समाप्ति। खत्म मतलब खत्म, शानदार मतलब शानदार, मजेदार मतलब मजेदार। तो सर आज का जानदार सेशन यहीं खत्म होता है। अभी कल फिल्म बाकी है, आज तो आधी पोल खुली है, कल पूरी पोल खुलेगी, इसलिए कल के लेक्चर में आना नहीं छोड़ेंगे सर, बिल्कुल भी। सर आप सभी को पता है टारगेट अपना बहुत बड़ा है, तो मेहनत भी बहुत तेज करनी पड़ेगी। 70 आउट ऑफ 70 का टारगेट है, इसीलिए हर टीचर, हर स्ट्रीम का टीचर, हर सब्जेक्ट का टीचर magnet brains के साथ पूरी जान से लगाए कि भैया आपका हर काम करवाया जा सके। magnet brains पूरी तेजी से लगाए सर जी। दो टीचर नहीं, दो channel, English medium as well as Hindi medium, दोनों में हर टीचर अपने पूरा पूरा एफर्ट लगाते हुए। बस आप लोग से सर पढ़ते चलिए, कोई दिक्कत हो तो डाउट में पूछते चलिए, कल फिर उसको ले लेंगे और मजे से करेंगे। सर इंग्लिश मीडियम में सीबीएसई सर 11th 12th की केमिस्ट्री लेकर रेगुलरली आपके सामने आता हूं मैं, और रोज आता हूं। साथ ही साथ स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई, ओलंपियाड जैसे सारे कोर्सेज आपके सामने, हर चीज अवेलेबल है सर, और क्या चाहिए। साथ ही साथ सीबीएसई हिंदी मीडियम में भी सर 11th 12th 9th 10th सब अवेलेबल है, जाके देखिए सर। कोई भी दोस्तों पकड़ लाइए, कहना सर काम करेंगे, जम के करेंगे। यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड, सर सारे बोर्ड्स अवेलेबल है, सारे बोर्ड्स अवेलेबल है। और क्या चाहिए सर? नोट्स चाहिए, नोट्स भी हैं, <coughs> ई नोट्स, ई बुक्स, सर डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, बस एक क्लिक करिए और अपने नोट्स को ग्रैब करिए और मजे से पढ़ाई करिए सर, शानदार तरीके से। सारे लेक्चर्स का आप लुत्फ यूट्यूब पे तो उठा ही रहे हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो magnet brains की वेबसाइट पे जाके भी इन सबको देख सकते हैं। एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म पूरे यूट्यूब पे जो आपको 100% क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करता है, 100% फ्री।
सर केजी से लेकर क्लास 12th की एजुकेशन आपको प्रोवाइड की जाती है, और साथ ही साथ practice papers, notes, everything will be there, हर चीज। ठीक है, तो मिलते हैं सर कल के धमाकेदार लेक्चर में, सेम टीम, सेम जगह, same teacher, same chapter, but topic भी थोड़ा रिलेवेंट ही है क्योंकि आधी टॉपिक कल होगी, और सेम ऑडियंस। अगर चाहो तो और भी सारे बच्चों को जोड़ लाओ, सबको बैठा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बेस अपने पास बहुत बड़ा है। तो मिलते हैं कल शानदार समय पे, जो कि अपना रेगुलर है, और कल इस प्रिपरेशन को समाप्त करेंगे। और जो होमवर्क दिए हैं वो मैं देखूंगा कमेंट सेक्शन में, जहां जहां जो जो चीजें बोली थी लिखने को वो सब देखूंगा कमेंट सेक्शन में। और एक बार लास्ट में हो जाए सर चमका, मजा आ गया आज के लेक्चर में। चलिए okay, bye bye, thank you so much, जय हिंद।